ओम श्री पर्मात्मने नमा यथार्थ गीता श्रीमद भागवत गीता अथा शोडशो अध्याया योगेश्वर भागवान श्री कृष्ण के प्रश्ण प्रस्तुत करने की अपनी विशेष्ट शैली है पहले वे प्रकरण की विशेष्टाओं का उलेख करते हैं जिससे पुरुष उसकी ओर आकरशित हो तक पश्चात वे उस प्रकरण को स्वश्च करते हैं उदारण के लिए कर्म को ले उन्होंने दूसरे अध्याय में ही प्रेरणा दी के अर्जुन कर्म कर तीसरे अध्याय में उन्होंने इंगित किया के निर्धारित कर्म कर निर्धारित कर्म है क्या तो बताया यग्य की प्रक्रिया ही कर्म है फिर उन्होंने यग्य का स्वरूप न बताकर पहले बताया कि यग्य आया कहां से और देता क्या है चौथे अध्याय में तेरह चौधा विधियों से यकिका स्वरूप स्पष्ट किया जिसको कर्ना कर्म है यहां कर्म स्पष्ट होता है जिसका शुद्ध अर्थ है योग चिंतन आराधना जो मन और इंद्रियों की क्रिया से संपन होता है इसी प्रकारूहों ने अध्याय नौ में दैवी और आसुरी संपत का नाम लिया उसकी विशेष्टाओं पर बल दिया कि अर्जुन आसुरी स्वभाव वाले मुझे तुच्छ कहकर पुकारते हैं हूँ तो मैं भी मनुष्य शरीर के आधार वाला क्योंके मनुष्य शरीर में ही मुझे ये स्थिति मिली है किन्तु आसुरी स्वभाव वाले मूर स्वभाव वाले मुझे नहीं बचते जबकि दैवी संपत से युक्त भक्त जन अनन्य शद्धा से मुझे उपासते हैं किन्तु इन संपत्तियों का स्वरूप उनका गठन अभी तक नहीं बताया गया अब अध्याय सोलह में योगेश्वर उनका स्वरूप स्पष्ट करने जा रहे हैं जिनमें प्रस्तुत है पहले दैवी संपत के लक्षण श्री भगवान वाच अभयं सत्व संशुद्धि ज्यान योगं व्यवस्थिति दानम् दमश्च यक्यश्च स्वाध्यायस्थप आर्जवं भय का सर्वथा अभाव अंतह करण की शुद्धता तत्व ज्यान के लिए द्यान में द्रिड स्थिति अथ्वा निरंतर लगन सर्वस्व का समर्पन इंद्रियों का भली प्रकार दमन यग्य का आचरण जैसा स्वयम श्री कृष्ण ने अध्याय चार में बताया है संयमागनी में हवन इंद्रियागनी में हवन प्राण अपान में हवन और अंत में ग्यानागनी में हवन अर्थात आराधना की प्रक्रिया जो केवल मन और इंद्रियों की अंतरक्रिया से संपन होती है तिल जव वेदी इत्यादी सामग्रियों से होने वाले यग्य का इस गीतोक्त यग्य से कोई संबंद नहीं है श्री कृष्ण ने ऐसे किसी कर्मकांड को यग्य नहीं माना स्वाध्याय अर्थात स्वस्वरूप की ओर अग्रसर कराने वाला अध्य है तप अर्थात मन सहित इंद्रियों को इष्ट के अनुरूप ढालना तथा आर्जवं शरीर और इंद्रियों सहित अन्ता करण की सरल्ता अहिम्सा सत्यमक्रोधस त्यागः शांतिरपैशुनं दयाभूतेश्वलो लुप्त्वं मार्दवं भीरचापलं अहिम्सा अर्थात आत्मा का उद्धार आत्मा को अधोगती में पहुचाना ही हिम्सा है श्री कृष्ण कहते हैं यदि मैं सावधान होकर कर्म में न बर्तू तो इन संपूर्ण प्रजा का हनन करने वाला और वर्ण संकर का करता हो आत्मा का शुद्ध वर्ण है परमात्मा, उसका प्रकृति में भटकना वर्ण संकर है, आत्मा की हिंसा है और आत्मा का उधार ही अहिंसा है सत्य, सत्य का अर्थ यथार्थ और प्रियभाशन नहीं है आप कहते हैं ये वस्त्र हमारा है तो क्या आप सच बोलते हैं? इस से बड़ा जूट और क्या होगा? जब शरीर आपका नहीं है, नश्वर है तो इसे ढाकने का वस्त्र कब आपका है? वस्तुतह सत्य का स्वरूप योगेश्वर ने स्वयम बताया है कि अर्जुन, सत्य वस्तु का तीनू कालों में कभी अभाव नहीं है ये आत्मा ही सत्य है, यही परम सत्य है इस सत्य पर द्रिष्टी रखना क्रोध का नहोना, सर्वस्व का समर्पन शुभा शुभ कर्म फलों का त्याग, चित की चंचलता का सर्वता अभाव लक्षे के विपरीत निंदित कारियों को न करना संपूर्ण प्राणियों में दया भाव इंद्रियों का विश्यों से सैयोग होने पर भी उनमें आसकती का अभाव उमलता अपने लक्षे से विमुख होने में लज्जा व्यर्थ की चेश्टाओं का अभाव तथा तेज जो एक मात्र इश्वर में है उसके तेज से जो कारिय करता है महात्मा बुद्ध की द्रिष्टी पढ़ते ही अंगुली माल के विचार बदल गए ये उस तेज का ही परिडाम था जिससे कल्यान का स्रिजन होता है जो बुद्ध में था ख्षमा, धैरिय, शुद्धी किसी में शत्र भाव का न होना अपने में पूज्यता के भाव का सर्वता भाव ये सब तो हे अर्जुन दैवी संपत को प्राप्त पुरुष के लक्षन है इस प्रकार को 26 लक्षन बताए जो सब के सबतो साधना में परिपक्व अवस्था वाले पुरुष में संभाव है और आंशिक रूप में आप में भी निश्चित है तथा आशुरी संपत से आपलावित मनुश्यों में भी ये गुण है किन्तु प्रसुप्त रहते हैं तभी तो घोर पापी को भी कल्याण का अधिकार है अब आशुरी संपत के प्रमुख लक्षन बताते हैं दम्भो दर्पो भिमानश्च क्रोध पारुष्य मेवच अज्ञानम्चा भिजातस्य पार्थ संपत मासुरी हे पार्थ, पाखंड, गमंड, अभिमान, क्रोध, कठोरवाणी और अज्ञान ये सब आशुरी संपत को प्राप्त पुरुष के लक्षन है दोनों संपताओं का कारिय क्या है दैवी संपत्विमोक्षाय निबंधाया सुरी मता माशुच संपतं दैवी अभिजातो सिपांडव इन दोनों प्रकार की संपताओं में से दैवी संपत्व अभिजातो विमोक्षाय विशेश मोक्ष के लिए है और आशुरी संपता बंधन के लिए मानी गई है हे अर्जुन तु शोक मत कर क्योंकि दैवी संपता को प्राप्थ हुआ है विशेश मुक्ति को प्राप्थ होगा अर्थात मुझे प्राप्थ होगा वे संपताएं रहती कहा है द्वाव भूतसर गवलो केस्मिन्द दैव आशुरैवच दैवो विस्तरश प्रोक्त आशुरं पार्थ मेश्रिनु हे अर्जुन इस लोक में भूतों के स्वभाव दो प्रकार के होते हैं देवों के जैसा और असुरों के जैसा जब हिर्दय में दैवी संपतकार ये रूप ले लेती है तो मनुष्य ही देवता है और जब आसुरी संपत का बाहुल्य हो तो मनुष्य ही असुर है स्रिष्टी में ये दो ही जातिया है वो चाहे अरब में पैदा हुआ हो चाहे आस्ट्रेलिया में कहीं भी पैदा हुआ हो बशर्ते है इन दो में से ही अभी तक देवुं का स्वभाव ही विस्तार से कहा गया अब असुरू के स्वभाव को मुझसे विस्तार पूर्वक सुन। हे अर्जुन असुर लोग कारियम कर्म में प्रवृत्त होने और अकर्टव्य कारिय से निवृत्त होना भी नहीं जानते। इसलिए उनमें न शुद्धी रहती है न आचरन और न सत्य ही रहता है। उन पुरुशों के विजार कैसे होते हैं। असत्यम अप्रतिष्ठम्ते जगदाहुरनीश्वरं अपरस्परसं भूतं कि मन्यत काम है तुकं। वे आसुरी प्रकृती वाले मनुष्य कहते हैं कि जगत आश्रे रहत है। सर्वथा जूठा है और बिना इश्वर के अपने आप स्त्री पुरुश के संयोग से उत्पन हुआ है। इसलिए केवल भोगों को भोगने के लिए है इसके सिवाए और क्या है। पेताम द्रिष्टि मवश्टभ्य नश्टात्मानूल्प पुद्धय प्रभवन्त्युग्र कर्मान श्याय जगतो हिता। इस मिथ्या द्रिष्टिकोण के अवलंबन से जिनका स्वभाव नश्ट हो चुका है। वे मंद बुद्धी अपकारी क्रूर कर्मी मनुश्य केवल जगत का नाश करने के लिए ही उत्पन होते हैं। काममा श्वित्य दुष्पूरम दंभमान मदान विताह मोहाद ग्रिहीत्वाद सद्ग्राहा प्रवर्तंते शुचिव ब्रताह। वे मनुश्य दंभमान और मद से युक्त हुए किसी भी प्रकार पूर्ण नहोने वाली कामनाओं का आश्रय लेकर अज्ञान से मिथ्या से धान्तों को ग्रहन करके अशुब तता ब्रश्ट व्रतों से युक्त हुए संसार में बरतते हैं। वे व्रत भी करते हैं किन्तु ब्रश्ट हैं। चिन्ताम परिमियांच प्रलयांता मुपाश्रिताह कामो पभोग परमा एतावदिति निश्चिताह वे अंतिम श्वास्तकनंत चिन्ताओं को लिए रहते हैं। और विश्यों को भोगने में तक पर वे बस इतना ही आनंद हैं। ऐसा मानते हैं। उनकी मान्यता रहती है कि जितना हो सके भोग संग्रह करो। इसके आगे कुछ नहीं है। आशा पाश शतर बद्धाह कामक्रोध परायनाह। पीहन ते कामभोगार्थम। अन्या ये नार्थ संचयां। आशा रूपी सैकणों फासियों से। एक फासी से ही लोग मर जाते हैं। यहां सैकणों फासियों से। बंधे हुए कामक्रोध के परायन। विशय भोगों की पूर्ति के लिए वे अन्याय पूर्वक धनादिक बहुत से पदार्थों को संग्रह करने की चेश्टा करते हैं। अतर धन के लिए वे रात दिन असमाजिक कदम उठाया करते हैं। आगे कहते हैं। वे सोचते हैं कि मैंने आज ये पाया है। इस मनोरत को प्राप्त करूँगा, मेरे पास इतना धान है और फिर भी इतना हो जाएगा। असव मयाहत शत्रु हुप हनिश्ये चापरान पी। इश्वरो हम हम भोगी, सिद्धो हम बलवान सुखी। वो शत्रु मेरे द्वारा मारा गया और दूसरे शत्रुओं को भी मैं मारूँगा। मैं ही इश्वर और ऐश्वरे का भोगने वाला हूँ। मैं ही सिद्धियों से युक्त बलवान और सुखी हूँ। आध्यो भी जनवानस्मी कोन्योस्ति सद्रिशो मया। यक्षेदास्यामि मोदिश्य। इत्यज्ञान अभी मोहिता। मैं बड़ा धनी और बड़े कुटुम्ब वाला हूँ। मेरे समान दूसरा कौन है। मैं यग्य करूँगा। मैं दान दूँगा। मुझे हर्ष होगा। इस प्रकार के अज्ञान से वे विशेश मोहित रहते हैं। क्या यग्यदान भी अज्ञान है। इस पर श्लोक सत्रह में स्पश किया है। इतने पर भी वे नहीं रुपते। बल्कि अनेक भ्रांतियों के शिकार रहते हैं। इस पर कहते हैं। अनेक चित्त विब्रांता मोह जाल समाव्रिताह प्रसकताह काम भोगेशु पतंति नरकेशु चव। अनेक प्रकार से ब्रहमित हुए चित्त वाले मोह जाल में फसे हुए। विशय भोगों में अत्यंत आसत्त वियासुवी स्वहाव वाले मनुष्य अपवित्र नरक में गिरते हैं। आगे श्री कृष्ण स्वयम बताएंगे कि नरक क्या है। आत्म संभा विताह स्तभधा धनमान मदान विताह यजन्ते नाम यग्यैस्ते दंभेना विधि पूर्वकम। अपने आपको ही श्रेष्ट मानने वाले धन और मान के मद्द से युक्त होकर वे खमंडी मनुष्य शास्त्र विधि से रहित केवल नाम मात्र के यग्यूं द्वारा पाखंड से यजन्ते हैं। क्या वही यग्य करते हैं जैसा श्री कृष्ण ने बताया है। नहीं उस विधि को छोड़ कर करते हैं क्योंकि विधि योगेश्वर ने स्वयम बताया है अध्याय 4 बटा 24, 33 तथा अध्याय 6 बटा 10 से 17 तक। अहंकारं भलं दर्पं कामं क्रोधं चसंश्रिताह मामात्म परदेहेशु त्रद्विशं तो अभ्यसूयकाह। वे दूसरों की निंदा करने वाले अहंकार, बल, घमंड, कामना और क्रोध के परायन हुए पुरुष अपने और दूसरों के शरीर में स्थित मुझ अंतर्यामी परमात्मा से द्वैश करने वाले हैं। शास्त्र विदि से परमात्मा का सुमिरन एक यग्य है, जो इस विदि को त्याक कर नाम मात्र का यग्य करते हैं, यग्य के नाम पर कुछ न कुछ करते ही रहते हैं। वे अपने और दूसरे के शरीर में स्थित मुझ परमात्मा से द्वैश करने वाले हैं। लोग द्वैश करते ही रहते हैं और बच भी जाते हैं। क्या ये भी बच जाएंगे। इस पर कहते हैं नहीं। मुझ से द्वैश करने वाले उन पापाचारी क्रूर कर्मी नराधमों को मैं संसार में निरंतर आसुरी योनियों में ही गिराता हूँ। जो शास्त्र विधि को त्याक कर यजन करते हैं वे पाप योनि हैं। वही मनुश्यों में अधम हैं। इन्ही को क्रूर कर्मी कहा गया है। अन्य कोई अधम नहीं है। पीछे कहा था ऐसे अधमों को मैं नरक में गिराता हूँ उसी को यहां कहते हैं कि उन्हें अजस्र आसुरी योनियों में गिराता हूँ यही नरक है साधारन जेल की यातना बयंकर होती है और यहां अनवरत आसुरी योनियों में गिरने का क्रम कितना दुख़त है अता दैवी संपद के लिए प्रैपन झील रहना चाहिए कौन्ते मूर्ख मनुष्य जन्म जन्मांतरों तक आसुरी योनी को प्राप्थ हुए मुझे नप्राप्थ होकर पहले से भी अति नीच गति को प्राप्थ होते हैं जिसका नाम नरक है अब देखें नरक का उद्गम क्या है काम, क्रोध और लोब ये तीन प्रकार के नरक के मूल द्वार है ये आत्मा का नाश करने वाले उसे अधोगती में ले जाने वाले है अतह इन तीनों को त्याग देना चाहिए इन्ही तीनों पर आसुरी संपध्धिकी हुई है इन्हें त्यागने से लाब एतैर्वि मुक्तह कउंतेय तमों द्वार एस्त्रिभीर नरह आचरत्यात्मन श्रेय ततोयाति पराम गतिम कॉंते नरक के इन तीनों द्वारों से मुक्त हुआ पुरुष अपने परम कल्यान के लिए आचरण कर पाता है जिससे वो परम गति अर्थात मेरी को प्राप्त होता है इन तीनों विकारों को त्यागने पर ही मनुष्य नियत कर्म करता है जिसका परिणाम परमश्वय है जो पुरुष उपरियुक्त शास्त्र विद्य को त्याग कर अपनी इच्छा से बरतता है वो न सिद्धी को प्राप्थ होता है न परमगति को और न सुख को ही प्राप्थ होता है अर्थात वो शास्त्र इदम गोहितमम शास्त्रम गीता स्वयम पूर्ण शास्त्र है जिसे स्वयम श्री कृष्ण ने बताया है इसलिए अर्जुन तेरे लिए इस कर्तव्य और अकर्तव्य की व्यवस्था में कि मैं क्या करूं क्या न करूं इसकी व्यवस्था में शास्त्र ही एक प्रमाण है ऐसा जानकर शास्त्र विद्य से नियत किये हुए कर्म को ही तुझे करना योग्य है अध्याय तीम में भी योगेश्वर श्री कृष्ण ने नियतं कुरु कर्म त्वम नियत कर्म पर बल दिया और बताया कि यग्य की प्रक्रिया ही वो नियत कर्म है और वो यग्य आराधना की विदिविशेश का चित्रन है जो मन का सरवथा निरोध करके शाश्वत ब्रह्म में प्रवेश दिलाता है यहां उन्होंने बताया कि काम, क्रोध और लोग नरक के तीन प्रमुख द्वार है इन तीनों को त्याग देने पर ही उस कर्म का अर्थात नियत कर्म का आरंभ होता है जिसे मैंने बार-बार कहा जो परम श्रेय परम कल्यार दिलाने वाला आचरण है बाहर सांसारिक कारियों में जो जितना व्यस्त है उतना ही अधिक काम, क्रोध और लोग उसके पास सजा सजाया मिलता है कर्म कोई ऐसी वस्तु है कि काम, क्रोध और लोब को त्याग देने पर ही उसमें प्रवेश मिलता है कर्म आचरण में ढल पाता है जो उस विदि को त्याग कर अपनी इच्छा से आचरण करता है उसके लिए सुख सिद्धी अथ्वा परमगति कुछ भी नहीं है अब कर्तव्य और अकर्तव्य की व्यवस्था में शास्त्र ही एक मात्र प्रमाल है अता शास्त्र विदि के ही अनुसार तुझे कर्म करना उचित है और वो शास्त्र है गीता निश्कर इस अध्याय के आरंभ में योगेश्वर श्री कृष्ण ने दैवी संपद का विस्तार से वर्णन किया जिसमें ध्यान में स्थिती सर्वस्व का समरपण अंतह करण की शुद्धी इंद्रियों का दमन मन का शमन स्वरूप को समरण दिलाने वाला अध्ययन यग्य के लिए प्रयत्न मन सहित इंद्रियों को तपाना अक्रोध चित्त का शांत प्रवाहित रहना इत्यादी 26 लक्षन जो सब के सब्तो इश्ट के समीप पहुचे हुए योग साधना में प्रवृत्त किसी साधक में संभाव है। आंशिक रूप से सब में हैं। तदनंतर उन्होंने आसुरी संपद में प्रधान चार छह विकारों का नाम लिया। जैसे अभिमान, दंभ, कठोरता, अज्ञान, इत्यादी। और अंत में निर्णे दिया। के अर्जुन दैवी संपद तो विमोक्षाय। पूर्ण निवृत्त के लिए है। परमपद की प्राप्ति के लिए है। और आसुरी संपद बंधन और अधोगति के लिए है। अर्जुन तु शोक न कर क्योंके तू दैवी संपद को प्राप्त हुआ है। ये संपदाएं होती कहां है। उन्होंने बताया कि इस लोक में मनुष्यों के स्वभाव दो प्रकार के होते हैं। देवताओं जैसा और असुरों जैसा। सृष्टी में बस मनुष्यों की दो ही जाती है। चाहे वैं कहीं पैदा हुआ हो। कुछ भी कहलाता हो। ततपश्चात उन्होंने आसुरी स्वभाव वाले मनुष्यों के लक्षणों का विस्तार से उल्लेख किया। आसुरी संपत को प्राप्त पुरुष कर्तव्य कर्म में प्रवृत्य होना नहीं जानता। और अकर्तव्य कर्म से निवृत्य होना नहीं जानता। वह कर्म में जब प्रवृत्य ही नहीं हुआ तो न उसमें सत्य होता है, न शुद्धी और न आचरण ही होता है। इससे आगे क्या है यह विचार कृष्ण काल में भी था सदैव रहा है केवल चारवाक ने कहा हो ऐसी बात नहीं है जब तक जन मानस में दैवी आसुरी संपद का उतार चड़ाव है तब तक रहेगा श्री कृष्ण कहते हैं वे मंद बुद्धि वाले पुरुष सब का अहित अर्थात कल्यान का नाश करने के लिए ही जगत में पैदा होते हैं वे कहते हैं मेरे द्वारा यह शत्रु मारा गया उसे मारूंगा इस प्रकार अर्जुन काम क्रोध के आश्वित वे पुरुष शत करके जैद्रथादी को मारा यदि मारता है तो आसुरी संपद वाला है उन परमात्मा से द्वैश करने वाला है जबकि अर्जुन को श्रीकृष ने स्पष्ट कहा कि तु दैवी संपद को प्राप्त हुआ है शोक मत कर यहां भी स्पष्ट हुआ कि इश्वर का निवास सब अके हिर्दय देश में है स्मरण रखना चाहिए कि कोई तुम्हें सतत देख रहा है अतह सदैव शास्त्र निर्दिष्ट क्रिया का ही आचरण करना चाहिए अन्यथा दंड प्रस्तुत है योगिश्वर श्रीकृष ने पुने कहा कि आसुरी स्वभाव वाले क्रूर आरंबार मीच अधम योनियों में गिरना एक दूसरे का परियाय है यही नरक का स्वरूप है काम क्रोध और लोब नरक के तीन मूल द्वार है इन तीनों पर ही आसुरी संपद्ध ठिकी हुई है इन तीनों को त्याग देने पर ही उस कर्म का आरंब होता है जिसे मैंने बार आर बार बताया है सिद्ध है के कर्म कोई ऐसी वस्तु है जिसका आरंब काम क्रोध और लोब को त्याग देने पर ही होता है सांसारिक कारियों में मर्यादित ढंग से सामाजिक व्यवस्थाओं का निर्वाह करने में भी जो जितने व्यस्त रहेँ, काम, क्रोध और लोब उनके पास उतने ही अधिक सजे सजाय मिलتए है। वस्तुतह इन तीनों को त्याग देने पर ही, परम में प्रवेिश दिलाने वाले निर्धारित कर्म में प्रवेिश मिललता है। इसलिए मैं क्या करूँ क्या न करू इस कर्तव्य और अकर्तव्य की व्यवस्था में शास्त्र ही प्रमाण है कौन सा शास्त्र यही गीता शास्त्र कि मन्याई शास्त्र विस्तर रही है इसलिए इस शास्त्र द्वारा निरधारित की हुए कर्म विशेश अर्थात यग्यार्थ कर्म को ही तू कर इस अध्याय में योगीश्वर श्री कृष्ण ने दैवी और आसुरी दोनों संपदाओं का विस्तार से वरणन किया उनका इस्थान मानव हुर्दे बताया उनका फ्ल बताया अता ओम तच्सिदिती श्रीमत भगवद गीता सूप निशत्सू ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्ण अर्जुन समवादे दैवा सुर संपद विभाग योगो नाम शोडशो अध्याय इस प्रकार स्वामी अडगणानन्कृत श्रीमत भगवद गीता के भाष्य यतार्थ गीता का सोलवा अध्याय पूर्ण होता है हरियो तच्सद झाल तच्सद झाल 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 कैन प्रण झाल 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 बवद